प्यारे बच्चों, परीक्षा के नाम पर अच्छे अच्छों को पसीना आ जाता है। और कभी-कभी तो ऐसा होता है कि लोग एक अलग तरह का डर, एक अलग तरह का नर्वसनेस और एक अलग तरह की घबराहट बच्चों के मन में आती है या जो भी परीक्षार्थी होता है उसके मन में आती है। परीक्षा हॉल में घुसने से पहले कभी-कभी तो ऐसा लगता है कि जितना भी हमने पढ़ा है सब भूल गया, मुझे कुछ नहीं पता, कुछ याद नहीं आ रहा। लेकिन जब प्रश्न पत्र मिलता है, जब एक दो प्रश्न व्यक्ति कर लेता है, तो उसके बाद फिर स्थिति सामान्य हो जाती है। लेकिन उसमें वो परीक्षार्थी जिनकी प्रिपरेशन अच्छी नहीं होती है या जो भावनात्मक रूप से कमजोर होते हैं, उनको नॉर्मल होने में थोड़ा अधिक समय लगता है। और इसका दुष्परिणाम क्या होता है? इसका दुष्परिणाम ये होता है कि उनके पेपर खराब चले जाते हैं। लेकिन उसी परीक्षा में, उसी वातावरण में कुछ ऐसे बच्चे होते हैं जो बड़े आराम से जाते हैं, परीक्षा देते हैं और अपना बेस्ट दे के आते हैं, अच्छा परफॉर्म करते हैं। तो ये अंतर क्यों है? ये अंतर सिर्फ उस मनः स्थिति की है जो हम परीक्षा के डर का सामना करने से करते हैं। तो अब हम प्रश्न ये है कि हम परीक्षा का जो डर है उसका सामना कैसे करें? एक बात तो निश्चित रूप से सर्वमान्य है कि तैयारी तो करनी पड़ेगी, पढ़ना तो पड़ेगा ही। लेकिन जो हम आज डर की बात कर रहे हैं तो उस डर को खत्म करने के लिए हम कैसे करेंगे, हम वहाँ पर आज तीन बातों की चर्चा करेंगे। इन सिर्फ तीन बातों को अपने दिमाग में रख लो और उसके बाद आप देखोगे कि आपके अंदर का डर खत्म हो गया। और हम कुछ बहुत बड़ा काम करने के लिए नहीं कर रहे हैं कि नहीं आपको ये करना है, ये करना है, ऐसा कुछ नहीं कर रहे हैं। मैं बिल्कुल सामान्य जो चीज है मैं वही करने के लिए कह रहा हूं, जो मेरा अपना अनुभव है उस आधार पर। देखिए, जो पहला बिंदु है, पॉइंट नंबर वन है, वो ये है पढ़ो और लिखो। अगर आप उसको दूसरे ढंग से कहें, आप सर्किल में अगर उसको लिखें तो हम ये कहते हैं कि लर्न, चर्न एंड राइट, या पढ़ो और लिखो, अध्ययन करो और लिखो। और वो सर्किल इस तरह से चलता है कि पहले लर्न हो गया, फिर चर्न हो गया, फिर राइट हो गया, फिर लर्न हो गया, फिर चर्न हो गया। वो सर्किल जो है वो बार बार चलता रहता है। इसका मतलब क्या है, एक बार करो, दो बार करो, तीन बार करो। कह रहे साहब ये क्या होता है? देखिए जो यहाँ लर्न करने की बात है, आपको कुछ ना कुछ तो याद करना पड़ेगा, जिसको हम बोलते हैं knowledge based, application based, skill based questions आते हैं। तो सबसे पहला जो आपको चीज जानकारी चाहिए वो है नॉलेज। आपको बेसिक तो पता होना ही चाहिए, डेफिनेशन पता होना चाहिए, फॉर्मूले पता होना चाहिए, बाकी जानकारियां आपको पता होनी चाहिए। तो ये तो आपको लर्न करना पड़ेगा। लेकिन सामान्यतः देखा ये गया है कि बच्चे क्या करते हैं, बच्चे अपना किताब ले लिया, आजकल तो एक मोबाइल का फैशन भी है, मोबाइल ले लिया और पढ़ते जा रहे हैं। ऐसे नहीं होगा। आप पढ़ने के लिए क्या करना पड़ेगा, आप उसको पढ़िए, फिर अपने मन में लोगों ने पढ़िए और गुनिए। गुनिए मतलब क्या हुआ, चर्न करिए। आपने देखा होगा ना, मक्खन निकाल, मक्खन से घी निकलता है, क्या करता है उसको बार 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 हम उसको फेंटते हैं। तो आपको क्या है, जो आपने याद किया है वो आपको अपने मन ही मन, मन ही मन अपने दिमाग में क्या रखना है, उसको बैठाना है और गुनना है कि हाँ हमको याद हो गया ना। और उसके बाद आप उसके मेन पॉइंट्स को जब लिख लेते हैं तो आप एक ऑर्गेनाइज वे में आपकी पढ़ाई शुरू हो जाती है। अब प्रश्न ये है कि सर कितना लिखना है? मैं पूरी रामायण और महाभारत लिखने की बात नहीं कर रहा हूं। मैं नहीं कह रहा हूं कि नहीं आपने दो पेज लिखा फिर बैठ बैठ के आपने चार लाइन बैठा और चार लाइन लिखा, पांच लाइन, नहीं। किसी भी विषय में जो मुख्य बिंदु होते हैं वो बहुत कम होते हैं। मैं एक छोटा सा एग्जाम्पल बता रहा हूं। जैसे आप सपोज कर लीजिए कि आप क्लास टेन में अर्थमेटिक प्रोग्रेशन पढ़ रहे हैं, तो अर्थमेटिक प्रोग्रेशन में सब मिला के आपको चार से पांच बातें ही याद रखनी है। पहली बात क्या है, अर्थमेटिक प्रोग्रेशन क्या होता है? अर्थमेटिक जिसमें कि कहते हैं कॉमन डिफरेंस बराबर होगा, जैसे दो प्लस तीन पाँच प्लस तीन आठ प्लस तीन। मतलब क्या हुआ कि अगर हमारे पास ए बी सी तीन ए पी में है तो B minus A is equal to C minus B, या two B is equal to A plus C, या B is equal to A plus C by two. तो पहली बात तो ये हो गई। दूसरा है कि भाई इसका एनथ टर्म क्या होता है, तो आप कहते हो A plus N minus one into D. A first term है, एन नंबर ऑफ टर्म्स है, डी कॉमन डिफरेंस है। सम ऑफ एन टर्म्स क्या होगा, तो बोलते हो N by two A plus L, first term plus last term, N is the number of terms. या उसको लिख सकते हो N by two inside the bracket two A plus N minus one into D, D is the common difference. Clear है? अच्छा, अगर तीन टर्म्स एपी में है, उनका सम दिया हुआ है, तो टर्म्स कैसे लेने चाहिए, ए माइनस डी, ए और ए प्लस डी।
हो गया कहानी खत्म। यानी पूरा एपी जो चैप्टर है वो आपने पाँच लाइन में लिख लिया, इतना ही तो याद करना है और समझना है कि भाई इसमें ए क्या है, एन क्या है, एल क्या है, डी क्या है। क्लियर हो गई बात? इसी प्रकार से अगर आप क्वाड्रेटिक क्वेश्चन करना चाहते हैं तो क्वाड्रेटिक क्वेश्चन में क्या करना है भाई, a x square plus b x plus c is equal to zero है, where a is not equal zero, a b c are real number. इसका डिस्क्रिमिनेंट कितना होता है, अगर d की वैल्यू ग्रेटर देन जीरो होगा तब क्या होगा, d is equal to zero होगा तब क्या होगा, d is less than zero क्या होगा, और ग्राफ करने पर कितने रूट्स निकलेंगे। अगर हमारे पास दो रूट्स दिए हुए हैं तो इक्वेशन कैसे बनता है, x square minus s x plus p is equal to zero. मतलब पाँच पॉइंट यहाँ याद करना है। तात्पर्य ये हुआ कि जिस तरह से मैथमेटिक्स में आप देखिएगा, हम अभी मैथमेटिक्स में हर चैप्टर के लिए तीस-तीस मिनट की एक-एक वीडियो मैंने पूरे चैप्टर के हर कंसेप्ट का मैंने बना दिया है, आप मेरे चैनल पर जाके देख सकते हैं। इसी प्रकार आप दूसरे सब्जेक्ट को भी चाहे तो क्या कर सकते हैं, पाँच पॉइंट सात पॉइंट, कहने का मतलब कि पूरे चैप्टर में मैक्सिमम एक पेज आपको लिखना पड़ेगा। लेकिन वो लिखने का मतलब क्या हुआ कि आपने उसको क्या किया है, लर्न किया है, दिमाग में बैठा लिया है और तब उसको आपने लिखा है। तो पहला हो गया क्या करना है, लर्न एंड राइट, या यूँ कहिए कि उसको पढ़ना है और लिखना है। लोग बोलते हैं ना पढ़े पढ़ो लिखो, तो पढ़ना है लिखना है। अब जो दूसरा बिंदु है वो है सब आपने पढ़ लिख तो लिया, लेकिन बिल्कुल हम मेरा अपना कंसेप्ट कैसे बिल्कुल स्ट्रांग कैसे हो जाएगा। तो आपका अगर कंसेप्ट स्ट्रांग होना है तो उस केस में पढ़ाओ और समझाओ। पढ़ाओ और समझाओ का मतलब क्या हुआ कि टीच एंड एक्सप्लेन। सर किसको पढ़ाएँगे, किसी दोस्त को पढ़ाइए, मम्मी को बैठा लीजिए, पापा को बैठा लीजिए, भाई को बैठा लीजिए, कोई नहीं है तो आईने के सामने खड़ा हो जाइए। जो आपने टॉपिक इस आपने पूरी तरह से तैयार कर लिया तो उसको पढ़ाने के लिए पहले आपके पास नॉलेज चाहिए, आपको याद करना पड़ेगा, और समझाने के लिए आपको समझना पड़ेगा कि भाई ऐसा क्यों हो रहा है। तो एक बार अगर आप ये कर लेते हैं तो आप पूरी की पूरी जो आपने आपने ज्ञान हासिल किया है वो कंसेप्चुअलाइज हो गया। आपने उसका पूरा कंसेप्ट जो है वो आपने क्या कर दिया, आत्मसात कर लिया, होता ना, वो उसको आपने अपना बना लिया। भाई टीचर्स इतना प्यार से कैसे पढ़ा लेते हैं, क्यों? क्योंकि उनको पहले समझ में आता है कि वो क्या समझा रहा है। इसी तरह से अगर आप क्या करेंगे, जब आप पढ़ाएँगे और समझाएँगे, समझाएँगे तब जब समझे रहेंगे, तो आपका जितना भी कंसेप्ट है वो अपने आप स्वतः क्लियर हो जाएगा और वो नॉलेज जो है वो स्किल के रूप में डिस्कस, माने आपको लगे कुछ है ही नहीं, बस इतना ही तो है।
अब जो तीसरा बिंदु है, जो मैं बता रहा तीन काम करने के लिए बताया था, तो तीसरा जो बिंदु है वो ये है कि परीक्षा को घर में बुलाओ और डर को भगाओ। देखिए क्या होता है, अगर एक बच्चा किसी अंधेरे कमरे में जाने से डरता है तो पेरेंट्स क्या करते हैं? पेरेंट्स करते क्या है कि उसको उस कमरे में ले जाते हैं और लाइट को ऑन कर देते हैं। जब लाइट ऑन हो जाता है, बच्चा का बच्चे का डर खत्म हो जाता है। अगर आपको परीक्षा से डर लग रहा है, भाई शेर से डर लग रहा है तो शेर को पालतू बना लीजिए ना, उसको अपने अपने घर में बुलाइए। अगर परीक्षा से डर लग रहा है तो परीक्षा को घर बुलाइए। घर बुलाइए मतलब क्या हुआ कि आपको परीक्षा हॉल में जाने की जरूरत नहीं है, परीक्षा की तिथि में की का इंतजार नहीं करना है, उसके पहले ही आप क्या करिए, परीक्षा को अपने घर बुला लीजिए। यानी उसी समय, जैसे अगर आपको दस, साढ़े दस से लेकर के और माने टेन थर्टी से लेकर वन थर्टी के बीच में, तो आप टेन थर्टी से लेकर वन थर्टी तक अपने आप को कॉपी, पेन, एग्जाम की कोई क्वेश्चन पेपर, आजकल हजारों क्वेश्चन पेपर मिल जाएँगे, सैंपल पेपर वगैरह बहुत सारे अवेलेबल हैं, तो आप क्वेश्चन पर लेकर के और तीन घंटा बना के देखिए, उसका सोल्यूशन भी आपको दिखाई दे देगा। उसके बाद उस, उस तीन घंटे को आप परीक्षा की तरह देखिए। अगर आप इसको आप बार-बार करते हैं तो आपका डर अपने आप खत्म हो जाएगा, कॉन्फिडेंस लेवल तो ऊपर जाएगा ही। क्यों? क्योंकि आप दो स्टेप ऑलरेडी कर चुके हैं। अब एक बच्चों के मन में जरूर बात आती है कि सर समय कहाँ है। याद रखिए, एक ही चीज को दस बार पढ़ करके और बार-बार भूलने से अच्छा है कि एक बार स्टेप नंबर वन पढ़ो और लिखो, पढ़ लो, थोड़ा सा मन में बैठा लो और उसको याद कर करके लिखो। लिख कर आपका कॉन्फिडेंस बढ़ जाएगा। छोटा-छोटा आप देखेंगे, आप, आप अगर किसी का भी इंटरव्यू देखेंगे जो आईएएस टॉपर्स वगैरह होते हैं, तो they make their own note. क्यों? क्योंकि वो आपका अपना स्टाइल होता है। तो पढ़ो और लिखो हो गया। दूसरा वाला क्या है? दूसरा है कि पढ़ाओ और समझाओ। पढ़ाओ और समझाओ मतलब क्या? समझाइए। आप दो दोस्त भी हो सकते हैं, भाई ये टॉपिक हम पढ़ रहे हैं, ये टॉपिक हम आपको समझाएँगे, आप हमको, तो क्या होगा, दोनों का दो टॉपिक तैयार हो जाएगा और जब समझ जाएँगे और समझा देंगे तो एक साथ दो तैयार हो जाएगा। जो जल्दी यूपीएससी वगैरह में बच्चे जो है ग्रुप स्टडी इसी तरह से करते हैं। तो एक ये तरीका है, और नहीं तो अपने घर में किसी को पढ़ के कोई नहीं मिलता है तो आईने के सामने खड़ा हो जाइए, अपने आप को पढ़ाइए, है कि नहीं? क्यों? क्योंकि पढ़ाना से ज़्यादा ही पढ़ाने के लिए नॉलेज चाहिए और समझाने के लिए समझना पड़ेगा। और तीसरा जो मैंने बताया कि जिससे डर लग रहा है उसको बार-बार आप देखते होंगे कि बहुत सारे स्कूल्स का क्या करते हैं, एक प्री बोर्ड लेते हैं, दो प्री बोर्ड लेते हैं, इंप्रूवमेंट वन लेते हैं, इंप्रूवमेंट टू लेते हैं, उसका रिजल्ट अच्छा हो जाता है। आपको उतना इंतजार नहीं करना है, आपको ये सब कुछ स्वैच्छिक रूप से करना है। अपने देखिए, जब आप कोई चीज जब आपको करने के लिए कही जाए और आपको मजबूर किया जाए तो आपको प्रेशर महसूस होगा। लेकिन जो काम आप अपने से करेंगे, अपने चॉइस से करेंगे, अपने डेट के अनुसार करेंगे, अपने जैसे हम कहते हैं साढ़े दस से और डेढ़ बजे तक करें, नहीं सर हम साढ़े बजे से डेढ़ बजे तक नहीं करेंगे, हम तीन से छः एग्जाम, आप दे दीजिए तीन से छः एग्जाम। तीन घंटा आपको बैठना है, तीन घंटा इधर उधर बहुत अधिक से जा सकते हैं तो टॉयलेट जा सकते हैं, और ऐसा नहीं कि बीच में क्वेश्चन फंस गया तो जाके किताब में देख लेते, ऐसा मत करिए। क्यों? क्योंकि आप एक तरह से वो मॉक, देखिए मॉक टेस्ट मतलब होता है क्या कि वो छद्म है, मतलब क्या कहते हैं, एक बनावटी टेस्ट है, वो बनावटी टेस्ट नहीं है। हम तो कह रहे हैं उसको रियल टेस्ट मान करके और एक बार दो बार आप दे दीजिएगा। हम बार बार टेस्ट के देने की बात क्यों कर रहे हैं? इसमें आपको लिखने की आदत पड़ जाती है। देखिए उन बच्चों के ही पेपर खराब होते हैं जो बच्चे पढ़ाई तो सब कर लेते हैं लेकिन उनके लिखने की आदत है, और जब एक बार जाते हैं और उनको तीन घंटा बैठ के लिखना पड़ता है तो पहले दिन ही उनका पूरा हाथ उंगली सब दर्द करना शुरू करता है और पूरा बदन भी दर्द करना शुरू कर देता है। इसलिए पहले परीक्षा शुरू होने से पहले कम से कम अगर आपके पांच पेपर हैं तो कम से कम आप पंद्रह से बीस सीटिंग तीन तीन घंटे का पहले से आप कर लीजिए। मतलब क्या, जितना है उससे कम से कम चार से पांच गुना टेस्ट दे लीजिए। आपको क्या हो जाएगा, it it will look easy because you know कि हाँ ये क्या हो रहा है। तो इस तरह से आपको पढ़ो और लिखो, पढ़ाओ और समझाओ और घर बुलाओ। किसको? परीक्षा को घर बुलाओ और डर भगाओ। एक बार अगर आपका डर भग गया तो आप परीक्षा से नहीं डरेंगे, परीक्षा आपसे डरेगी। तो लो फिर आ गया परीक्षा देने के लिए। तो अपने कॉन्फिडेंस लेवल को पढ़ करके, लिख करके, याद करके, परीक्षा दे करके इतना ऊपर लेके चले जाइए कि परीक्षा से डरने की जरूरत नहीं लगे, बल्कि परीक्षा आपसे डरने शुरू कर दे। अरे भाई ये तो फिर बंदा आ गया, फिर परीक्षा देने के लिए आ गया, इस पर तो कोई असर ही नहीं है। So with these words I wish you all the best. मुझे लग रहा है कि ये वीडियो निश्चित रूप से आपके लिए प्रेरणादायक होगी और आपकी परीक्षाओं के परीक्षाओं के लिए, आगामी परीक्षाओं के लिए हमारी शुभेच्छा है, शुभकामना है। God bless.